Hello friends, good morning. आज के इस वीडियो में बात करते हैं डायस्कोरिया बिलोसा की। एक होम्योपैथिक मेडिसिन है जो ख़ास तौर से दर्द निवारक के रूप में जानी जाती है। दर्द निवारक मेडिसिन है डायस्कोरिया बिलोसा। कौन-कौन से इंडिकेशन पर लिया जाए और कैसे यूज़ किया जाए, पूरी बात समझते हैं। क्योंकि जो होम्योपैथिक मेडिसिन है, अगर उसका इंडिकेशन बीमारी के इंडिकेशन से मिलता है, मैच करता है, तो सुपर तरीके से काम कर जाती है। तो आज की पूरी बात डायस्कोरिया बिलोसा की। तो देखिए, जो डायस्कोरिया बिलोसा है उसके सिम्टम्स कैसे आते हैं, बॉडी के स्ट्रक्चर पर डिपेंड करते हैं। तो देख लीजिए, जो धड़ वाला पोर्शन है उसको जो डायाफ्राम है दो भागों में डिवाइड करता है। तो डायाफ्राम के ऊपर वाला पोर्शन और डायाफ्राम के नीचे वाला पोर्शन, ये वाला जो पोर्शन है डायाफ्राम है, जो कि सांस लेने में हेल्प करता है। तो देखिए, जो डायाफ्राम है इसके ऊपर लंग पाया जाता है और हार्ट पाया जाता है। और हार्ट के जस्ट सामने वाली जो बड़ी सी हड्डी है, यहाँ से लेकर के नीचे तक, यहाँ तक, ये जो हड्डी है, इसी हड्डी को क्या बोलते हैं, स्टर्नम। उसी स्टर्नम के पीछे बाएं तरफ हार्ट है और उसी के दोनों तरफ क्या है, लंग्स हैं। और जो डायाफ्राम के नीचे वाला पोर्शन है उसमें स्टमक आता है, जिसको आप पेट बोलते हैं, small intestine, large intestine, rectum, including uterus, fallopian tube, ये सब आते हैं। तो इसके नीचे वाले पोर्शन में लीवर भी है, स्प्लीन भी है इधर, और गॉल ब्लैडर भी है। तो ये जो डायस्कोरिया बिलोसा है, इसका जो पेन है वो रेडिएट करता है। रेडिएट करने का मतलब क्या है कि बॉडी के किसी एक पोर्शन में या एक भाग में उत्पन्न होता है और कुछ देर तक वहाँ महसूस होता है, उसके बाद दूसरे पोर्शन में पहुँच जाता है। तो इसको बोल सकते हैं आप फ्लाइंग पेन भी। तो चाहे फ्लाइंग पेन हो चाहे रेडिएटिंग पेन हो, दोनों एक ही बात होती है। तो जो रेडिएटिंग पेन है बॉडी के एक पार्ट से दूसरे पार्ट में पहुंचता है, इससे होम्योपैथिक मेडिसिन का इंडिकेशन मिलता है। तो देखिए, अगर पेट में दर्द हो रहा है जिसको कोलिक बोलते हैं, या फिर किसी भी हॉलो ऑर्गन के बीच में जो पेन हो रहा है उसको स्पाज्मोटिक पेन बोलते हैं। जैसे पेट में जो पेन हो उसको स्पाज्मोटिक बोलते हैं, यूरिनरी ब्लैडर में जो पेन हो उसको भी स्पाज्मोटिक पेन बोलते हैं, यूट्रस में जो पेन हो उसको भी स्पाज्मोटिक पेन बोलते हैं। और ये जो गाल ब्लैडर है ना, ये भी खाली एक थैली है, इसके अंदर भी जो पेन होता है उसको क्या बोलते हैं, स्पाज्मोटिक पेन बोलते हैं।
तो चाहे स्पाज्म टाइप का पेन हो, चाहे मसल्स टाइप का पेन हो, बेहतरीन तरीके से काम करती है डायस्कोरिया बिलोसा। तो देखिए, अगर पेट में दर्द उठता है और वो चला जाता है आर्म तक, यानी इधर बांह तक चला आएगा दोनों, बैक पीछे जो रीढ़ की हड्डी है उसके आसपास दर्द करने लगे, पीठ में दर्द करने लगे या फिर चेस्ट में दर्द करने लगे, यानी कोलिक वाला पेन, ये जो कोलिक वाला पेन है रेडिएट कर जाता है आर्म का के पास, बैक में या फिर चेस्ट में। ठीक उसी तरीके से गाल ब्लैडर वाला भी पेन, जो गाल ब्लैडर का भी जो पेन है स्पाज्मोटिक पेन, वो भी रेडिएट कर जाता है आर्म, बैक और चेस्ट तक। तो जब भी रेडिएट करे, ओरिजिन एक जगह हो और थोड़ी देर बाद फीलिंग अलग जगह होने लगे, मतलब यहाँ से पेन ख़त्म हो जाएगा तो आर्म में महसूस होने लगेगा, और पेट से पेन ख़त्म हो जाएगा तो बैक, कमर दर्द या फिर पीठ में दर्द करने लगेगा या फिर चेस्ट में दर्द करने लगेगा। तो देखिए, चाहे स्टमक का पेन हो चाहे गाल ब्लैडर का पेन हो, अगर वो रेडिएट करके आर्म, चेस्ट और बैक में पहुंच जा रहा है तो उसके लिए इस मेडिसिन का इंडिकेशन है, आप उसको यूज़ करें, ज़रूर फ़ायदा करेगा। और लीवर में जो पेन हो रहा है वो भी रेडिएट करके राइट निप्पल तक पहुंच जाता है। लीवर जो है राइट साइड में पाया जाता है और उसका पेन रेडिएट करके, देखिए यहाँ पे लीवर है और निप्पल यहाँ पे होगा, इस तरफ से लंग के आसपास होगा, तो यहाँ से रेडिएट करके यहाँ पहुँच जाए तो भी डायस्कोरिया बिलोसा का इंडिकेशन है। ठीक उसी तरीके से किडनी वाला दर्द, किडनी वाला दर्द कहाँ पहुँच जाए, टेस्टिस तक, यानी किडनी में उठता है जो दर्द, किडनी इस तरह पोर्शन में है, यहाँ पे इधर और इधर ना, किडनी में उठने वाला दर्द कहाँ पहुँच जाता है, नीचे टेस्टिस तक, तो भी एक रेडिएटिंग पेन है, उसके लिए भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और सबसे ख़ास बात, जिससे सबसे ज़्यादा लोग दुखी हो जाते हैं, जब पेन यहाँ पे होता है, स्टर्नम के पास होता है, यानी ये जो सामने वाले जो हड्डी है ना, ये वाला यहाँ से यहाँ तक की जो हड्डी है उसको क्या बोलते हैं, स्टर्नम, उसी में से जो दोनों तरफ की पसलियाँ जुड़ी होती हैं, वहाँ पे जब पेन होता है तो स्टर्नम के पीछे पेन होगा तो लोगों को लगता है कि हार्ट में पेन हो रहा है ना, हार्ट में पेन हो रहा है, तो स्टर्नम के पीछे या स्टर्नम में होने वाला पेन अगर आर्म तक पहुंच जाए, यानी हाथ तक पहुंच जाए, दाएं या बाएं हाथ तक या फिर दोनों हाथ तक, और ऐसा लगता है कि जैसे जो पूरी पसलियां हैं वो फैल नहीं रही हैं, जब फैलेंगी नहीं तो लगता है कि जो लंग्स है उसके लिए स्पेस कम है।
इस वजह से जो फीलिंग आती है, जो दर्द होता है, उसके लिए भी डायस्कोरिया बिलोसा अच्छा काम करती है। तो इस तरह के ये इंडिकेशन है और इन इंडिकेशन के बेसिस पर अगर आप इस मेडिसिन को यूज़ करते हैं तो सुपर तरीके से काम करेगी। और एकदम प्राइम इंडिकेशन इस तरह से है कि दर्द बढ़ जाता है। कब बढ़ जाता है? जब आप आगे की तरफ झुकते हैं, बेंडिंग फॉरवर्ड। आगे की तरफ झुकने से अगर दर्द बढ़ जाता है, जब आगे आप बेंड हो जाते हैं तो दर्द बढ़ जाता है। कोई भी दर्द हो, चाहे कोलिक हो चाहे स्पाज्मोटिक हो, किसी भी टाइप का दर्द हो, आगे बेंड होने से अगर वो बढ़ जाता है तो एक प्राइम इंडिकेशन है इसका। और सीधे खड़े हो जाने से दर्द में थोड़ी रिलीफ हो जाता है, थोड़ा आसानी हो जाती है, तब इस मेडिसिन का आप ज़रूर यूज़ करें, डायस्कोरिया बिलोसा। और कैसे यूज़ करना है तो देखिए, आप मदर टिंचर इसका ले लीजिए, किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर मिलता है इसका मदर टिंचर। तो डायस्कोरिया बिलोसा का मदर टिंचर आप ले लीजिए, क्यू पावर या मदर टिंचर दोनों एक ही चीज़ होती है। और इसका बीस बीस बूंद आधा कप पानी में डालकर तीन बार लीजिए। डायस्कोरिया बिलोसा के मदर टिंचर के बीस बूंद को आधा कप पानी में डाल लीजिए और इसको तीन बार थोड़ा थोड़ा लेके पीजिए। तो जो भी फ्लाइंग पेन है, उसकी जो ओरिजिन है, जहाँ से हो रही है पेन, उसको नॉर्मलाइज करेगा और जो दिक्कत है उसको सॉल्व करेगा और आपको जो स्पाज्मोटिक पेन है, मसल्स पेन है, उससे निजात मिलेगी। तो किसी एलोपैथिक पेन किलर से सुपर तरीके से काम करती है, क्योंकि जो एलोपैथिक पेन किलर लेते हैं उसको लीवर को ब्रेक करके बाहर निकालना पड़ता है। तो इस तरह से लीवर के ऊपर इफेक्ट डालता है। और ये जो पेन किलर है ये लीवर को ब्रेक नहीं करना पड़ेगा, मतलब लीवर को इसको तोड़ के बाहर नहीं निकालना पड़ेगा, यानी मेटाबॉलिज्म में लीवर को इसके लिए अलग से काम नहीं करना पड़ेगा। तो इस तरह से डायस्कोरिया बिलोसा का ये प्राइम इंडिकेशन है। अगर ये इंडिकेशन आपसे मैच करते हैं तो इस मेडिसिन को ज़रूर लें, ज़रूर फ़ायदा होगा। और फ़ायदा होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपने इस मेडिसिन को लिया और इस फ़ायदा हुआ। अगर फ़ायदा नहीं होता तो भी आप लिखिए। तो और ऐसा हो ही नहीं सकता कि जो इंडिकेशन हम लोगों ने अभी थोड़ी देर डिस्कस किया आपस में, उस इंडिकेशन के बेसिस पर अगर आप इस मेडिसिन को लेते हैं तो ज़रूर फ़ायदा होगा। तो इसी तरीके का और वीडियो पाने के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और यहाँ तक बात समझ में आ रही है तो आपको शेयर भी करना है। तो आपने पूरा वीडियो देखा, थैंक यू।